Hello friends, welcome to my channel, myself Raj Kamal. Friends, बात करेंगे Birla tyre share की, जो कि इस वक्त पाँच रुपये पे चल रहा है। और फ्रेंड्स, ये बात सही सुनी है आपने कि मैं मंडे को, यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन, पचास हज़ार रुपये में दस हज़ार शेयर या तो उसके खरीदूंगा, नहीं तो कम से कम पाँच हज़ार रुपये लगा के हज़ार शेयर जरूर लूँगा, डेफिनेटली। क्यों लूँगा ये कारण आप भी सुन लीजिए। ये शेयर इस वक्त पाँच रुपये चल रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई देखेंगे तो तीस रुपये के आसपास, फिफ्टी टू वीक लो तीन रुपये अस्सी पैसे, और अभी एटी परसेंट से ज़्यादा का डाउनफॉल है इस शेयर में। लेने के कारण मैं बताता हूँ आपको। इसके लास्ट फोर क्वार्टरली रिजल्ट्स आप एनालाइज करेंगे तो लास्ट ईयर का जो दिसंबर क्वार्टर है उसमें जो कंपनी को नेट लॉसेस थे वो सौ करोड़ से ज़्यादा के थे, सौ crore something. Next quarter March two thousand twenty two four hundred forty four something crore का लॉस, यानी कि दिसंबर से मार्च क्वार्टर में लॉसेस बढ़े चार गुना। लेकिन जून 2022 में कंपनी ने नेट लॉस शो करा तीस करोड़ समथिंग या तीस करोड़ से भी कम, उनतीस करोड़ समथिंग, यानी कि एटी नाइन्टी परसेंट लॉसेस कवर हुए। चार सौ चौवालीस करोड़ से तीस करोड़ पे आ गए। और ये जो सितंबर 2022 का जो क्वार्टरली रिजल्ट है, सात करोड़ समथिंग का नेट लॉस शो करा है कंपनी ने। मैं मानता हूँ कि एनसीएलटी प्रोसेस, ट्रेडिंग प्रोसेस को लेकर के बहुत सी सारी चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं, इसमें ठीक नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी हमेशा किसी न किसी चीज़ में एक ट्रैक बन जाता है। जैसे कि यश बैंक में पाँच रुपये तक शेयर गया, लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया, ह्यूज क्वांटिटी उठाई और अब बीस रुपये के आसपास है, तीन गुना मल्टीबैगर रिटर्न। और अभी भी अगर ये और अप ट्रैक्स पे चला जाएगा, क्योंकि इसमें वापस से चाल आ रही है, उम्दा चाल आ रही है, तो बहुत अच्छा रिटर्न बना करके देगा। फ्रेंड्स, जिन्होंने तेईस चौबीस पच्चीस रुपये के आसपास भी इन्वेस्टमेंट किया, तीस रुपये के आसपास भी इन्वेस्टमेंट किया, उनको इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं, एवरेज बनाने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये शेयर अगर पॉजिटिविटी दिखाएगा तो उस लेवल तक आ जाएगा, फिफ्टी रुपीज़ तक आ जाएगा आराम से। लेकिन फ्रेंड्स, मैं इसमें इन्वेस्टमेंट क्यों कर रहा हूँ ये भी मैं आपको एक रीज़न बताता हूँ। एक तो प्रॉफिटेबिलिटीज़ तो आपने देख ही ली कि ये कवर अप हो रहा है, तो नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट पॉजिटिव हो सकता है, और हो सकता है कि पाँच रुपये से बेटर रिजल्ट दे दे, और अगर नहीं भी दे तो ये दो तीन रुपये तक भी जाए तो भी अपने पास चांस होगा इसको वापस सेल करके अपना कुछ अमाउंट निकालने का। अगर पाँच रुपये भी लेते हैं और वापस से दो ढाई रुपये के आसपास भी अपन को लगता है कि अपन को इसको इन्वेस्टमेंट करने के बाद में सही डिसीजन नहीं लिया, तो अपन वापस से इसको सेल कर सकते हैं और कुछ ना अमाउंट रिकवर कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, हज़ार शेयर पाँच हज़ार रुपये में ख़रीदने में कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, और इतना पैसा आदमी एक पार्टी में वेस्ट कर देता है, और ऐसे शेयर्स में चांस लेना चाहिए क्योंकि ये ऐसा शेयर है जिसकी बहुत बड़ी यूटिलिटी है। ये केशोराम इंडस्ट्रीज का डिवीज़न है और <clears throat> कई चीज़ें इसकी ऐसी हैं पॉजिटिव कि जो कि आपको पता चलेगी तो आपको भी लगेगा कि हाँ इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। M R F tyre, Apollo tyre, J K tyre, आपने देखा होगा कि मैंने इन पर वीडियो बनाए। जेके टायर भी मैंने आपको एक सौ दो रुपये, एक सौ चार रुपये के आसपास बताया था और दो सौ चार रुपये प्लस हो गया। और एम आर एफ टायर भी मैंने आपको बिलो सेवेंटी थाउजेंड रिकमेंड किया था और वो एटी एट थाउजेंड प्लस हो गया था। तो फ्रेंड्स इसमें भी ऐसा ही है कि कोरोना के कारण डाउनफॉल रहा, सीज़न सही नहीं रहा, लेकिन अब कोरोना का बिल्कुल भी कोई भी सिम्टम इस टायर के क्षेत्र पे कोई इफेक्ट नहीं डाल रहा है। ओवरऑल व्हीकल्स प्रॉपर तरीके से रन कर रहे हैं, प्रॉपर तरीके से कंजम्पशन हो रहा है टायर्स का, प्रॉपर तरीके से कंपनीज की सेल बढ़ रही है और कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटीज़ भी बढ़ रही है। मैं इस इंडस्ट्री यानी कि बिरला टायर जो शेयर है इसके बारे में कुछ चीज़ें आपको बताता हूँ ताकि आपको पता लगे कि हाँ वाकई में <coughs> इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो फ्रेंड्स जो चीज़ मैं आपको एक बताना चाहता हूँ इसमें वो आप देख लीजिए वो क्या चीज़ है। सबसे पहले तो Birla tyre division of Kesoram industries limited establish 1991, 1991 में एस्टेब्लिश हुई। और जो ये टायर मैन्युफैक्चर करते हैं for automobiles, motorcycles, commercial vehicle, farm vehicles, tractor वगैरह के लिए, and heavy earth moving machineries. और 170 सेल्स डिपो, एक सौ सत्तर से ज़्यादा सेल्स डिपो हैं। आठ हज़ार आठ सौ इकतीस से डीलर मेजर लोकेशंस पे, इनके कितने डीलर्स है? आठ हज़ार आठ सौ इकतीस। उसके अलावा भी चार सौ इक्यानवे सेल्स इंजीनियर्स हैं। तो फ्रेंड्स इन्वेस्टमेंट करना लाजमी बनता है क्योंकि डाउन टू अर्थ है ये, खोने को कुछ भी नहीं है। मैं सौ दो सौ के शेयर पे इन्वेस्टमेंट करने को नहीं कह रहा आपको, सिर्फ पाँच रुपये के मात्र छोटे से शेयर पे इन्वेस्टमेंट करने को कह रहा हूँ, वो भी Birla tyres. और टायर जैसी कंपनी कभी भी कारोबार कर सकती है, कभी भी सीन क्रिएट कर सकती है, प्रॉफिटेबिलिटी को अप ट्रैक्स पर ला करके आपको आपके इन्वेस्टमेंट का अच्छा रिटर्न दे करके। तो फ्रेंड्स बन रही है मेरे चैनल पर मेरे साथ इसी तरह की बातें जानने के लिए, प्रॉपर बातें जानने के लिए, प्रॉपर ट्रैक्स जानने के लिए, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर के। Thanks for watching, have a nice time.